ऐसा किसी किताब में, किसी गीता में, किसी रामायन में नहीं लिखा है कि जो सरकार बरसों से चल रही है उसको हमेशा चलना चाहिए हमें भी इस देश में सरकार बनाने का पूरा हक है जो हम हासिल करके रहेंगे और इसके लिए हमें एलक्शन जीतना होगा और एलक्षन जीतने के लिए हमें क्या करना होगा? वोट हासिल करने होगे और वोट हासिल करने के लिए हमें क्या करना होगा? हमें जनता का विश्वास हासिल करना होगा और जनता का विश्वास हासिल करने के लिए? हमें जन्ता का सरकार पे से विश्वास हटाना होगा और जन्ता का विश्वास हटाने के लिए हमें क्या करना होगा ऐसा माहौल पैदा करना होगा कि लोग इस सरकार को निकम्नी, नाकारा और बेकार समझ कर किसी और पार्टी को कुर्सी पर बिठाने पर मजबूर हो जाएं और इसके लिए हमें क्या करना होगा चारों तरफ बेचैनी खौफ का माहूल पैदा करना होगा हर सूबे हर शेहर गाउं में गतल आम डेकेटी फसाद कराने होंगे जैसे हिंदो-मुस्लिम फसाद, सिक्क और हिंदो फसाद, क्रिचन हिंदो फसाद, मुस्लिम-शिया सुनी फसाद मतलब इतना कतल और खुन और घालत हो कि लोग घबरा जाएं, सरकार की कुछ समझ में ना आए और पुलीस कुछ न कर पाए और जब देश, तहशत और जल्म की आज में जल रहा होगा, तो हम अपने घरों से निकल कर स्टेज पर कड़े होकर सरकार की बुराईया शुरू कर देंगे और साथ में एक जनता को एहसास दिल्वाएंगे कि अगर कोई उन्हें जल्म और फसाद से बचा सकता है तो वो हम है, हमारी पार्टी है और हमारी पार्टी की बनाई हुई सरकार है एक्सेलेंट आइटिया और इसी आइडिया को कामयाब बनाने के लिए मतलब खून बाने के लिए हमें पैसा पाने की तरह बाहना होगा और इसलिए आज मैंने अमर्जेसनी बिटिंग बुलाई है और शेर के बड़े-बड़े रईसों को तावद दी है तो क्या एरादा है आप लोगों का पहलाई हुग साय लेकिन मैं चाहूँगा कि जाधा जमा जाय तो बैतर है क्योंके आप लोग जानते हैं कि सियासत एक खेट कीतरा है और सियासतदान एक किसान कीतरा होता ए आज इतना भोग है कल उसका उसका हजर गुना पाओगे आज अगर लाग लगाओगे तो कल कुरों पाओगे आज अगर कुरों लगाओगे तो कल लगों पासकते होगे